अगर आपकी लड़ाई चल रही है, आप एक वॉर में इन्वॉल्व हो और आपके दुश्मन पे आपको अटैक करना है, तो आप ये कोशिश करोगे कि आप ऐसी जगह पे अटैक करो जहां पे दुश्मन बिल्कुल भी एक्सपेक्ट ना कर रहा हो। और ये स्पेशली आप तब करोगे जब आपको पता है कि आपके दुश्मन की तैयारी बहुत अच्छी है। ऐसा ही कुछ Second World War में ब्रिटिश लोगों ने किया था हिटलर के अगेंस्ट। जर्मनी 1943 में आके, हालांकि वो बैकफुट पे आ गए थे, बट फिर भी अभी जर्मनी की मिलिट्री स्ट्रांग थी, स्पेशली यूरोप के वेस्टर्न साइड। तो ब्रिटिश लोगों को अटैक करना था एलाइड साइड को, और उनको ये इंश्योर करना था कि जहां पे वो अटैक करने वाले हैं उस चीज को बिल्कुल भी हिटलर एक्सपेक्ट ना करे। और इसी कहानी के ऊपर एक पिक्चर बनी है जिसका नाम है ऑपरेशन मिन्समीट। इस वीडियो में हम पहले ऑपरेशन मिन्समीट की शॉर्ट में समरी देखेंगे कि पिक्चर की कहानी क्या है, और उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि कितना इस पिक्चर में जो दिखाया है वो हिस्टोरिकली एक्यूरेट है, यानी जो जो इस पिक्चर में दिखाया है वो कितना रियलिटी में भी हुआ। ऑब्वियसली ये बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये एक, मैं प्लॉट समरी बताऊंगा तो स्पॉयलर्स तो भर भर के होंगे ही। तो अगर आपने पिक्चर नहीं देखी है और आपको पिक्चर 100% देखनी ही है तो आप ये वीडियो पिक्चर देखने के बाद देखना। कहानी शुरू होती है साल 1943 से। वर्ल्ड वॉर टू चल रहा है और ब्रिटेन में एक लॉयर है जो नेवी का हिस्सा है, उस बंदे का नाम है लेफ्टिनेंट कमांडर इवन मॉन्टेगू। वो अब अपनी लॉ की प्रैक्टिस छोड़ के पूरी तरह 20 कमिटी में इन्वॉल्व हो गया। 20 कमिटी दरअसल ब्रिटिश इंटेलिजेंस सर्विसेज की एक वो कमिटी थी जिसमें वो लोग एजेंट्स और डबल एजेंट्स के साथ डील करते थे। तो डबल एजेंट्स के लिए इसलिए डबल क्रॉस, और वो डबल क्रॉस का रोमन न्यूमरल होता है 20, इसलिए इसका नाम 20 कमेटी था। तो इस कमेटी का ये बंदा हिस्सा था। मॉन्टेगू की वाइफ को पता नहीं था कि वो ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए ये स्पाई क्राफ्ट और ये जासूस गिरी कर रहा है। तो उसकी वाइफ में और मॉन्टेगू के बीच में थोड़ा टेंशन चल रहा था, तो ये निकल गई यूएस अपने बच्चों को लेकर। मॉन्टेग्यू 20 कमेटी में क्या कर रहा है किसी को पता नहीं था, उसके अपने भाई को पता भी नहीं था जो वहीं पे रहता था। और उसकी एक सेक्रेटरी थी लेगेट, उसको मालूम था कि ये क्यों इसने लॉ प्रैक्टिस छोड़ दी और ये यहाँ पे क्या कर रहा है। तो ये तो कहानी हो गई छोटी सी मॉन्टेगू की, बट बड़े लेवल पे जो ब्रिटेन का प्राइम मिनिस्टर था विंस्टन चर्चिल, उसने बोल के रखा है रूजवेल्ट को कि हम अब इन्वेड करेंगे सिसिली को, इटली का नीचे वाला जो हिस्सा है। और वो पता था उनको कि यहाँ पे सिसिली में जर्मन फोर्सेस हैं और वो अच्छे से डिफेंडेड है, तो अगर हम यहाँ पे लैंडिंग करेंगे अपने ट्रूप्स की, एम्फीबियस लैंडिंग्स, तो हमको बहुत कैजुअलिटीज हो सकती है क्योंकि वहां पे डिफेंस बहुत अच्छा है। तो चर्चिल को ये इंश्योर करना था कि जब हमारी फोर्सेस वहां लैंड करने जाएं तो जर्मन फोर्सेस वहां पे कम हो, और वो सिर्फ वो तब कर सकते थे जब वो जर्मन्स को किसी तरह से कन्विंस कर दें कि एलाइड लैंडिंग्स सिसिली में नहीं होंगी, कहीं और होंगी, ताकि हिटलर अपने सारे जर्मन ट्रूप्स को वहां से हटा के कहीं और डाल दे। इस सब के लिए जो विंस्टन चर्चिल का एक एडवाइजर था उसका नाम था गॉडफ्री। वो बंदा सजेस्ट करता है कि हम एक छलावा करेंगे जर्मन्स के साथ कि हम लैंडिंग तो यहाँ करेंगे बट उनको ऐसा हम बताएंगे कि हम लैंडिंग कहीं और कर रहे हैं, और ऑब्वियसली सामने से नहीं बताएंगे, किसी तरह अपने स्पाइस को यूज करके कैसे कैसे करके वो इन्फॉर्मेशन उनके पास हम इनडायरेक्टली पहुंचवा देंगे। गॉडफ्री के साथ उसका एक असिस्टेंट भी था जिसका नाम था लेफ्टिनेंट कमांडर आयन फ्लेमिंग, और उसने कहा कि उनके पास एक ट्राउट मेमो है जिसमें उन्होंने बहुत सारे तरीके रखे हैं कि कैसे अपने एनिमी को आप गुमराह कर सकते हो। तो चर्चिल को आइडिया पसंद आता है, बोलता है कि ठीक है कुछ चालाकी करो इसमें। तो गॉडफ्री अपने साथ बहुत सारे ऑफिसर्स को लेकर बैठता है और वो डिस्कशन करते हैं कि हम किस तरह से हिटलर को बेवकूफ़ बनाए। ये जो पूरी कॉन्फ्रेंस चल रही थी जिसमें सब लोगों से बातें कर रहा था गॉडफ्री, उसमें दो इंपॉर्टेंट लोग थे। एक तो मॉन्टेग्यू अपना, जो स्टोरी का मेन किरदार है, और साथ में एक बंदा था चार्ल्स चमोंडले, जो कि इस कहानी का बहुत ही इंपॉर्टेंट किरदार है। वो सजेस्ट करता है कि हमको ट्राउट मेमो से ही एक जो उसमें सारे तरीके दिए हुए हैं, एक तरीका उसमें से निकालना चाहिए, और वो तरीका ये है कि हम एनिमी के पास अपनी तरफ़ का एक डेड बॉडी भेज दें और डेड बॉडी में बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स रखे हुए हैं। उस डॉक्यूमेंट को पढ़ के लगेगा कि इनका अटैक कहाँ आने वाला है। तो ये चीज़ वो सजेस्ट करता है। गॉडफ्री को ये आइडिया उतना पसंद नहीं आता, बट वो कहता है कि ठीक है, हम बहुत कुछ और कर ही रहे हैं, तो चलो तुम ये भी साइड में कर लो और हम अपना एक दूसरा प्लान बनाते रहेंगे, बट अगर तुम्हारा ये तुमको करना है तो, तो करो, क्योंकि चर्चिल को ये आइडिया पसंद आया था। तो चार्ल्स और मॉन्टेग्यू अब दोनों साथ में हो जाते हैं और वो डिसाइड करते हैं कि हम ये पूरा ये एक ऑपरेशन प्लान करेंगे। ओरिजिनली चार्ल्स ने इस ऑपरेशन का नाम रखा था ऑपरेशन ट्रोजन हॉर्स, बट बाद में उनको लगा कि ये नाम बहुत ही ऑब्वियस हो जाएगा कि हम किसी को चालाकी से फंसाने की कोशिश कर रहे हैं, तो नाम उन्होंने चेंज करके इसका नाम कर दिया ऑपरेशन मिन्स मीट। तो ये दो बंदे अब जब साथ में आ गए तो उन्होंने किया कि सबसे पहले हमको ढूंढनी है एक डेड बॉडी। डेड बॉडी ऐसी जो इंसान डूब के मरा हो, क्योंकि हमको ये डेड बॉडी पानी में छोड़नी है। तो जब उन्होंने डेड बॉडीज देखना शुरू किया तो उनको कुछ बॉडीज नजर आई जो जो डूब के मरी थी, तो ऑब्वियसली वो बॉडी ब्लोट हो जाती है ना, फूल जाती है। तो उन्होंने कहा नहीं ये तो नहीं चलेगा, तो उन्होंने कहा नहीं नॉर्मल डेड बॉडी चाहिए। तो वो बहुत डेड बॉडीज देख के फाइनली एक बॉडी उनको जो लगा कि हाँ ये सूटेबल है हमारे पर्पस के लिए, वो आदमी, उसका नाम था ग्लिंडर माइकल, और उस आदमी ने सुसाइड किया था रैट पॉइजन खा के, और उसकी बॉडी यहाँ पे आई थी। तो उनको लगा कि इस इंसान की बॉडी को हम इस्तेमाल कर सकते। तो अब इस इंसान के आसपास उन्होंने एक फेक स्टोरी बनाई, उसकी फेक डॉक्यूमेंट्स बनाए, उसके लिए ऐसा बनाया कि एक रियल इंसान था, रॉयल मरीन पायलट था, इसका नाम था मेजर विलियम मार्टिन। तो ये मेजर विलियम मार्टिन की कहानी को सच बनाने के लिए सिर्फ उन्होंने उसके नकली डॉक्यूमेंट्स ही नहीं बनाए, उन्होंने और कहानियां भी उसके साथ जोड़ी कि इस बंदे को बैंक का लोन लिया हुआ है, घर में कुछ तनाव है, इसकी गर्लफ्रेंड का क्या रिलेशनशिप है। इस सब चीज को रियल करने के लिए मॉन्टेग्यू के ऑफिस में एक बंदी थी जिसका नाम था जीन लेस्ली, और वो उसको जाके बोलते हैं कि भाई हमको इस बंदे को एक रियल इंसान की तरह दिखाना है ताकि वो फेक ना लगे, इसीलिए तुम मुझे कहीं से किसी यंग लड़की की फ़ोटो दे सकती हो क्या, जिस फोटो को हम इस बंदे के पॉकेट में डालेंगे और फिर इसकी बॉडी को हम पानी में डालेंगे। तो जीन लेस्ली बोलती है कि किसी और की क्यों, मेरी फोटो ले लो। तो अपनी फोटो दे देती है, बट वो एक कंडीशन रखती है कि मैं सिर्फ तब अपनी फोटो यूज करने दूंगी जब तुम मुझे भी इस ऑपरेशन में एक्टिवली शामिल करो और बताओ कि भाई ये सब क्या हो रहा है। तो ये सारी जो बातें थी वो चार्ल्स ने की थी। तो चार्ल्स को ऑलरेडी क्रश था जीन लेस्ली के ऊपर, तो बोलता है कि ठीक है तो अपनी फोटो दे दे, और फिर उसकी फोटो को देके वो मॉन्टेग्यू के पास जाता है और उसको लगता है कि हाँ ये ठीक है। और फिर अब जीन लेस्ली भी इस पूरी ऑपरेशन की प्लानिंग का हिस्सा बन जाती है। तो अब चार लोग इसमें इन्वॉल्व थे, मॉन्टेग्यू, चार्ल्स, उसकी मॉन्टेग्यू की असिस्टेंट लेगेट, और अब ये जीन लेस्ली। तो ये जो पूरा मिशन का जो प्लानिंग हो रही थी इस पूरे अंतराल में मॉन्टेग्यू और जीन लेस्ली के बीच में एक थोड़ा सा रोमांटिक एंगल आता है। चार्ल्स भी जीन लेस्ली को पसंद करता था, तो चार्ल्स को ये जलन होती है देख के कि यार ये तो इसको पसंद कर रही है, तो वो सब चलता है।
बट जो मेन ऑपरेशन का जो प्रोग्रेस था, उसका ये सिचुएशन था कि अब उन्होंने ये डिसाइड कर लिया था कि हमको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स बनाने हैं क्या क्या इस बंदे के पॉकेट में हम रखेंगे। और उसके साथ जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ थी, वो थी कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स जिसमें क्लियरली लिखा था कि अब एलाइड फोर्सेस की लैंडिंग्स होंगी ग्रीस और सार्डिनिया में और नकली डीकॉय लैंडिंग्स हम करेंगे सिसिली में। ये पेपर में लिख के दे दिया था ताकि जब ये पेपर फाइनली जर्मन्स को मिले तो उनको देख के लगे कि अच्छा ये लोग जो सिसिली में लैंडिंग करने वाले वो नकली है, ओरिजिनल लैंडिंग उनकी ग्रीस में होंगी। तो ये सब पेपर डाल देते हैं, उस बंदे को यूनिफॉर्म पहनाते हैं और उसके साथ उसके बेल्ट में ये एक चेन लगा के ब्रीफ केस में पेपर डाल देते हैं। उस बॉडी को ट्रांसपोर्ट करते हैं, जाके एक सबमरीन में उस बॉडी को डालते हैं और फिर वो सबमरीन पानी में जाती है और स्पेन के कोस्ट के पास, स्पेन एक न्यूट्रल कंट्री था वर्ल्ड वॉर टू में, तो वहाँ पे वो उस बॉडी को पानी में गिरा देते हैं। और अब वो बस होप करते हैं कि ये बॉडी सही टाइम पे स्पेनिश लोगों के पास पहुँच जाए और स्पेनिश लोगों से किसी तरह होते हुए जर्मन्स के हाथ में बॉडी लग जाए। हालाँकि बॉडी ब्रिटिश इंसान की थी, बट उनका प्लान ही इस तरह से था कि अगर ये डॉक्यूमेंट्स जर्मन्स के हाथ में नहीं लगे तो हमारा प्लान फेल हो जाए। तो ये मेजर विलियम मार्टिन की बॉडी फाइनली पहुँचती है स्पेन के एक तट पे और वहाँ पे एक स्पेनिश फिशरमैन को ये बॉडी मिलती है। वो उस बॉडी को लेके जाता है और अपने स्पेनिश अथॉरिटीज को बताता है। अब ब्रिटिश लोग की उम्मीद थी कि जैसे उनको स्पेनिश लोगों की बॉडी मिले तो उनके जो अंदर अंदर से नेटवर्क है वो ब्रिटिश लोग को बता दे कि भाई हमको एक ब्रिटिश इंसान की बॉडी मिली है और उसमें पेपर्स हैं। बट ये जो केस जिस स्पेनिश ऑफिसर के हाथ में आया वो इंसान एक्चुअली बहुत ही ऑनेस्ट निकला और वो उसने सीधे ब्रिटिश लोगों को फोन किया कि भाई तुम्हारी एक मार्टिन नाम का एक बंदा है, उसकी बॉडी यहाँ पे आ गई है, उसमें डॉक्यूमेंट्स है कुछ, तो तुम इसको ले जाओ। अब ब्रिटिश लोग को तो पता था कि हमारा ये प्लान है और ये तो हमको ही लेके आने के लिए बोल रहे हैं, तो, तो ऐसा होगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी। तो वो किस तरह से जुगाड़ करते हैं कि नहीं यार तुम प्रोसेस फॉलो करो, कोई बात नहीं। उनको ये उसको बताना नहीं था कि हम चाहते हैं कि डॉक्यूमेंट्स तुम भेजो जर्मन्स के पास, बट ऑनेस्टली ओपन से बोल देंगे तो उनको पता चलेगा कि इनका कोई चाल है। तो अब इसमें बहुत सारी छोटी छोटी चीजें होती हैं जो मैं आपके लिए स्पॉइल नहीं करूंगा, बट अल्टीमेटली ये पेपर्स पहुंच जाते हैं एक सीनियर जर्मन ऑफिसर के सामने। और वहां दूसरी तरफ मॉन्टेगू और चार्ल्स और लेगेट और जीन लेस्ली, ये सारे लोग सोच रहे थे कि काश उनको मिल गया हो, क्या उनको मिला है कि नहीं मिला है, उन्होंने सही में पढ़ा कि नहीं, इसको सीरियसली लिया कि नहीं, और बस अब वो वेट कर रहे थे। अब 10 जुलाई का वो दिन था जब ये इन्वेजन सिसिली का होने वाला था, एलाइड फोर्सेस लैंड करने वाली थी, और उस दिन पता चलता फाइनली कि क्या उनका ये ऑपरेशन मिन्समीट सक्सेसफुल हुआ कि नहीं। क्योंकि अगर सिसिली में जबरदस्त जर्मन डिफेंसेस हुए, इसका मतलब ये ऑपरेशन काम नहीं किया। बट अगर वहां पे एलाइड फोर्सेस लैंड कर गई और स्ट्रॉन्ग डिफेंसेस नहीं मिले, इसका मतलब ये ऑपरेशन काम कर गया। तो 10 जुलाई को सब लोग ऑफिस में एकदम शांति से नर्वस होके वेट कर रहे होते हैं कि जल्दी से बताए हमको इन्फॉर्मेशन मिले। और फाइनली फिर खड़ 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 करके जो उनका जो टेलीग्राफ का मशीन था, उसमें मैसेज आता है कि लैंडिंग्स हो गई सक्सेसफुली और बहुत ही लिमिटेड कैजुअलिटीज हुई। यानी Operation Mincemeat सक्सेसफुल हो गया। ऑब्वियसली ये ऑपरेशन क्योंकि बहुत कॉन्फिडेंशियल सीक्रेट ऑपरेशन था तो पूरी दुनिया को इसके बारे में पता नहीं था। तो इन्होंने आपस में ही थोड़ा बहुत सेलिब्रेट किया। और उसके बाद दिखाया है कि इन लोगों की लाइफ इसके बाद कैसी रही। सिसिली का इन्वेजन कामयाब हुआ, उसके बाद सिसिली को पूरा कैप्चर करने के बाद एलाइड फोर्सेस आगे इटली में बढ़ी, जो कि मैंने एक्चुअली सिसिली के इन्वेजन के ऊपर और Allied Invasion of Italy इन दोनों टॉपिक्स के ऊपर मैंने वीडियो भी बनाया है। उनका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब इस ऑपरेशन के बारे में जनता को बताया गया तो उसके बहुत सालों के बाद, साल 1997 में ग्लिंडर माइकल की जो कब्र थी, उसके ऊपर जो टूमस्टोन लगा था, जहाँ पे लिखा रहता है कि हाँ ये इस इंसान का नाम ये है, इसके परिवार में ये सब है, वहाँ पे उन्होंने ये एक ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक लाइन ऐड करवा दी कि ये इंसान मेजर विलियम मार्टिन बन के इसने Second World War में ब्रिटिश लोगों की और पूरी एलाइड फोर्सेस की बहुत बड़ी मदद की थी। तो ये तो शॉर्ट में कहानी हो गई Operation Mincemeat की। अब हम बात करते हैं इसकी हिस्टोरिकल एक्यूरेसी की। सबसे पहला और इंपॉर्टेंट सवाल, क्या ये मूवी किसी रियल घटना पर आधारित है? जी हाँ, Operation Mincemeat एक टोटली ट्रू स्टोरी है और ये एक्चुअली ये जो पिक्चर है वो एक बुक पे आधारित है। उस बुक का भी नाम Operation Mincemeat ही है और उसको एक बहुत फेमस ब्रिटिश हिस्टोरियन ने लिखा है। उनका नाम है Ben Macintyre. Operation Mincemeat actually 1943 में प्लान किया गया था ब्रिटिश लोगों द्वारा ताकि वो हिटलर को कंफ्यूज कर सकें कि अब उनका जो एलाइड फोर्सेस का जो नेक्स्ट लैंडिंग होगा वो कहां पे होगा। और इस ऑपरेशन के सक्सेस की वजह से सिसिली में आसानी से एलाइड फोर्सेस लैंड कर पाई। एक तरफ लैंड किए थे ब्रिटिश एर्थ आर्मी को लेके मॉन्टगोमरी और दूसरी तरफ अमेरिकन फोर्सेस को सेवेंथ आर्मी को लेके लैंड किए थे जॉर्ज पैटन। ओवरऑल इस पिक्चर में जो भी दिखाया है वो मोस्टली सही ही है, बट कुछ कुछ क्रिएटिव लिबर्टीज ली हैं इस पिक्चर के क्रिएटर्स ने इस पिक्चर को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए। तो एक चीज जो इसमें दिखाई जो सही नहीं है वो ये है कि जो, जो तीन लोग का जो रोमांटिक एंगल दिखाया है ना, मॉन्टेगू, चार्ल्स और लेस्ली के बीच में जो ट्रायंगल चल रहा है, ये रियलिटी में नहीं हुआ था। और जिस बुक पे ये पिक्चर आधारित है उसमें भी इनके रोमांटिक एंगल पे इस तरह से फोकस नहीं किया गया, बट ऑब्वियसली पिक्चर को जनता के लिए इंटरेस्टिंग बनाने के लिए ये एंगल डाल दिया। दूसरी बात, इस पिक्चर में एक सीन है जिसमें ग्लिंडर माइकल की बहन आती है और उसको पता चल जाता है कि उसकी भाई की बॉडी वो लोग इस तरह से इस्तेमाल कर रहे हैं ब्रिटिश लोग, और वो इस बात पे आपत्ति प्रकट करती है। रियलिटी में ऐसा नहीं हुआ था। ये बात सही है कि ग्लिंडर माइकल की एक छोटी बहन थी, बट उसकी बॉडी को ऐसा क्लेम करने के लिए और ऐसा ऑपोजिशन प्रकट करने के लिए कोई नहीं आया था। और ऐसा भी कहते हैं कि जब ये ऑपरेशन जब पूरा प्लान किया जा रहा था तो उसके घर के जो उसके पेरेंट्स थे वो दोनों जिंदा ही नहीं थे, तो किसी भी इंसान ने आके क्लेम नहीं की थी बॉडी को, बट उन्होंने ये दिखाया है पिक्चर में, ये एंगल डाला है ताकि वो जनता को ये कह सकें कि ब्रिटिश लोगों ने जो ऑपरेशन प्लान किया था, वो उस इंसान को एक ऑब्जेक्ट की तरह इस्तेमाल नहीं किया था, उसको रियल दिखाने के लिए ये एंगल दिखाया कि हाँ भाई उसके कुछ रिलेटिव्स हैं जो उसके लिए केयर करते हैं। तीसरी बात, Operation Mincemeat ट्राउट मेमो से लिया गया था और ट्राउट मेमो का किसने लिखा है इसका सबसे ज्यादा क्रेडिट दिया जाता है एडमिरल गॉडफ्री को। बट रियलिटी में ऐसा कहते हैं कि गॉडफ्री को इसका ओपनली क्रेडिट मिलता है, बट ये लिखा मोस्टली था लेफ्टिनेंट कमांडर आयन फ्लेमिंग में, जो जिसको इस पिक्चर में भी दिखाया गया। आयन फ्लेमिंग इस पूरी पिक्चर के नरेटर भी हैं और वो दिखा रहे हैं कॉन्स्टेंटली कुछ ना कुछ अपनी बुक लिखते रहते हैं। वो लेफ्टिनेंट कमांडर आयन फ्लेमिंग ने वर्ल्ड वॉर टू के बाद बहुत सारी ऐसी किताबें लिखी जो बहुत फेमस हुई और उनमें से एक ऐसी किताब है, एक ऐसा कैरेक्टर है जिसके ऊपर पिक्चरें बनी, बहुत सारी ब्रिटिश पिक्चरें जो आज भी बहुत ज्यादा पॉपुलर है। ये एक ब्रिटिश स्पाई के बारे में है। तो आप मुझे बताइए कि क्या आप गेस कर सकते हैं कि कौन सा वो बुक या कौन सी मूवी है जो आयन फ्लेमिंग ने लिखी है जिसके ऊपर आज एक बहुत ही फेमस मूवी की फ्रेंचाइजी आधारित है। एक और पिक्चर में दिखाया गया है कि जीन लेस्ली को पिक्चर के एंड के नजदीक एक बंदा के अप्रोच करता है और वो कहता है कि मैं जर्मनी का हूं और मैं अभी ब्रिटेन में अंडर कवर रह रहा हूं और मैं हिटलर को पावर से हटाना चाहता हूं। तो मुझे ये बताओ कि ये जो पूरा विलियम मार्टिन की जो बॉडी वहां मिली है, क्या वो सच है, क्या वो नकली पेपर्स हैं, क्या है सच्चाई? तो रियलिटी में ऐसा नहीं हुआ था। एटलीस्ट बुक में, जिस बुक पे पिक्चर आधारित है उसमें ऐसा नहीं बताया है कि किसी बंदे ने ऐसा अप्रोच किया था, बट ये भी एंगल डाल दिया इस पिक्चर को ज्यादा इंटरेस्टिंग और एक्साइटिंग बनाने के लिए। जैसे एक सच ये है कि मॉन्टेगू का जो भाई था आइवर मॉन्टेगू, उसके ऊपर एक्चुअली ब्रिटिश लोगों को डाउट था कि ये बंदा कम्युनिस्ट है और ये सोवियत लोगों का स्पाई है। ये बात पिक्चर में दिखाई गई और ये एक्चुअली सही है। दूसरा इस पिक्चर में दिखाया गया है कि मॉन्टेगू और चार्ल्स इस बंदे को, इस बंदे की बॉडी को लेकर एक्चुअली जाते हैं और सबमरीन पे, और फिर चार्ल्स एक्चुअली सबमरीन पे भी जाता है और उसको लास्ट तक बॉडी को ड्रॉप करके आता है। रियलिटी में चार्ल्स उस बॉडी के साथ सबमरीन पे नहीं गया। जैसा मैंने पहले भी कहा कि ओवरऑल ये पिक्चर हिस्टोरिकली मोस्टली एक्यूरेट है, बट कुछ कुछ क्रिएटिव लिबर्टीज इसमें ली गई हैं। मुझे पिक्चर पसंद आई और मैं इसको आपको जरूर रिकमेंड करूंगा। ये मूवी जिस बुक पे आधारित है उस बुक का भी नाम ऑपरेशन मिन्समीट है। उसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। और एक बार आपको वापस याद दिलाता हूं कि अगर आपको पता है कि आयन फ्लेमिंग ने कौन सी बुक की सीरीज लिखी है जो आज एक बहुत फेमस ब्रिटिश मूवी फ्रेंचाइजी है, अगर आपको पता है तो मुझे आप वो भी कमेंट्स में बताना। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल Jigyasium को सब्सक्राइब जरूर करें।